हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका study 1.2 में। आज के इस वीडियो में औसत यानी average के कुछ बेसिक सवाल बताऊंगा, तो वीडियो को कंप्लीट देखना, आपको अच्छे से सभी सवाल समझ आ जाएगा। तो पहला सवाल है, एक से उनतीस तक की संख्याओं का औसत यानी average क्या होगा। जब इस टाइप के सवाल कोई पूछे तो इसका एक छोटा सा फार्मूला होता है। फार्मूला है N plus one by two. इसमें एन क्या होता है, जो लास्ट नंबर होगा ना उसको हम एन लेके चलेंगे, ठीक है। तो एन के जगह उनतीस पुट करेंगे प्लस वन बाय टू, उनतीस प्लस एक तीस बटे दो। अब इसको भाग करेंगे, काटेंगे तो ये आ जाएगा पंद्रह। तो एक से लेकर उनतीस तक की संख्याओं का औसत कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। दूसरा सवाल है, प्रथम सात सम संख्या का औसत कितना होगा। इसमें पूछा है प्रथम सात सम संख्या का। सम संख्या कौन सा संख्या होता है, वो संख्या जो दो से पूरी पूरी कट जाए, ठीक है, उसको बोलते हैं सम संख्या। और जो दो से पूरी पूरी ना कटे उसको बोलते हैं विषम संख्या। इसमें पूछा है प्रथम सात सम संख्या का औसत। जब सम संख्या के पूछे तो इसका एक छोटा सा फार्मूला होता है एन प्लस वन, ये फार्मूला है। एन क्या होता है, यहाँ पर जो नंबर दे रखा होगा, सात सम संख्या पूछा है तो सात प्लस एक, इसका आंसर आ गया आठ। तो प्रथम सात सम संख्या का औसत कितना हो गया, आठ हो गया। हम इसको चेक भी कर सकते हैं, ये आंसर हमारा गलत है ये सही है। प्रथम सात सम संख्या कौन सा है, दो चार छः आठ दस बारह चौदह, ये प्रथम सात सम संख्या, ठीक है। क्या करेंगे, इन सबको जोड़ लेंगे और सात से भाग कर देंगे। इसको जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा छप्पन, ठीक है, बट्टे में सात, इसे काटेंगे तो आ गया आठ, ठीक है। हम ऐसे करें या छोटे फार्मूले से कर लेंगे तो भी हमारा आंसर सही आएगा, ठीक है। अब तीसरा सवाल है, पाँच आठ ग्यारह चौदह डैश डैश सैंतालीस तक का औसत कितना होगा। मतलब पाँच से लेकर सैंतालीस तक का औसत क्या होगा। देखिए इसमें एक चीज़ कॉमन है कि इन दोनों के बीच में गैप तीन की है, इसमें भी तीन की है, सब में गैप सेम है। जब ऐसा सवाल आए कि जब सबकी गैप सेम हो तो इसका एक फार्मूला होता है, क्या होता है, प्रथम संख्या पाँच फिर प्लस अंतिम संख्या जो सैंतालीस दे रखा है ये लिखेंगे, अब बट्टे में दो लिखेंगे। अब इन दोनों को जोड़ देंगे, पाँच प्लस सैंतालीस ये हो जाएगा बावन, बट्टे में दो। अब इसको दो से भाग कर देंगे, बावन को दो दूनी चार, यहाँ एक आएगा, फिर दो, दो छक्के बारह, ये आ गया छब्बीस।
इसका average यानी औसत इसका छब्बीस आ गया। आई होप आपको तीनों सवाल अच्छे से समझ आ गया होगा कि औसत यानी average के बेसिक सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। धन्यवाद।